है एवरीवन, आज की वीडियो में हम BEETROOT की जो पाउडर है वो घर पे कैसे बनानी है वो सीखेंगे। बहुत आसान है बनाना और इसको अगर आप बना के कंटेनर में स्टोर करके रखते हो तो ये आपके बहुत काम आ सकती है। मार्केट में भी मिल जाती है लेकिन वही है बहुत ज़्यादा महंगी होती है। इससे अच्छा कि आप मार्केट से BEETROOT लेके आओ एक एक डेढ़ के जी एंड घर पे ही पाउडर बना लो उसकी। ज़्यादा मतलब कुछ इसमें बनाने में टाइम वेस्ट भी नहीं है, बस आपको दो तीन दिन देने हैं, लेकिन इसे सूखने के लिए, बनाने के लिए तो बहुत इजी है। बस इसको आपको अच्छे से स्लाइसर से मतलब इसकी पूरी जो छिलका है वो सारे आपको निकालने हैं। ये थोड़े से सूखे हुए हैं क्योंकि मैंने इकट्ठा बहुत सारे मंगवाए थे। वैसे तो मैं फेस पैक बनाने के लिए यूज़ डायरेक्टली BEETROOT का जूस ही करती हूँ, लेकिन फिर ज़्यादा आ गए थे, सीज़न था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी पाउडर बना ली जाए। तो मैंने एक एक करके इसको अच्छे से छील लिया, सारे BEETROOT छीले। ये आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। वैसे तो आप इसे डेली मतलब आप एज अ सलाद भी खाते हो इसे, तो ये आपका ब्लड प्रेशर, आपके ब्लड में मतलब जो आयरन की मात्रा होती है उसे बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आप इसे खाने में भी आपके ऐड करते हो तो भी बहुत अच्छी बात है। आपका ये ब्लड जो होता है ना वो प्यूरिफाई करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। उसी के साथ ये आपकी स्किन ग्लो करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब ये मैंने सारे जो BEETROOT है वो छील लिए हैं। इसके बाद अब हम इसे थोड़ा सा मतलब कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने के लिए आप आपके पास जो भी मतलब है घियाकस वो यूज़ कर सकते हो। मेरे पास ऐसा वाला है। मैंने तो पहले मतलब एक सबसे छोटा वाला था ना, इससे कसना चाहा कि लाइक जल्दी से सूख जाए, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो रहा था। तो फिर मैंने उसकी जो साइड है वो चेंज कर दी और जो बड़े साइड वाला साइज़ था ना जिस साइड से, उस साइड से मैंने फिर उसको आ, करना चालू कर दिया। कुछ नहीं, दस मिनट में सारा हो गया। बहुत ही इजी है मतलब इसकी जो ये पाउडर है बनाना, दस मिनट में ये सारा काम होता है। बस सूखने के लिए आपको दो तीन दिन ज़्यादा देने होते हैं, क्योंकि ये हमें ये एयर ड्राई करना है, मतलब इसे धूप में नहीं रखना है। अगर आप धूप में इसे रखते हो तो क्या होता है, इसके ज़्यादा मतलब न्यूट्रिशंस वगैरह होते हैं ना, वो हवा में मतलब धूप की वजह से उड़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो हम इसे हवा में मतलब छाँव में सुखाएंगे नॉर्मल टेम्परेचर पे। तो ये सारे हमने घियाकस कर लेने हैं और उसके बाद इसको अच्छे से सूखने के लिए रखने हैं। ये इतना अच्छा दिख रहा था ना, इसमें से मतलब थोड़ा बहुत जूस भी निकला जो कि मैंने तुरंत फेस पैक बनाया था, क्योंकि इसका फेस पैक मेरे स्किन पे इतना ज़्यादा सूट करता है ना। इसका जो वीडियो है वो भी मैंने अपलोड कर रहा है, मैं उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। बहुत ही बेनिफिशियल है इसका जो फेस पैक है आपके स्किन के लिए, और बनाना भी बहुत आसान है। अगर आप एक बार पाउडर बना के रखते हो फिर तो ये बहुत आसान हो जाता है। इसलिए मैंने भी सोचा कि मैं भी पाउडर ही बना के रखती हूँ, क्योंकि क्या होता है हर टाइम पे वही BEETROOT को स्लाइस कर लो, इसका जूस निकाल लो, फिर उसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करो। इससे अच्छा कि एक चम्मच दो चम्मच जितनी भी चाहिए पाउडर ले लो और उसमें जो चाहिए वो ऐड कर लो, तुरंत फेस पैक आपका रेडी होता है। मैंने ऐसे ही सुखाया था, मतलब एक कपड़े पे, कॉटन का कपड़ा था उस पे ही तीन चार दिन मैंने ऐसे एक रूम के कोने में इसको छोड़ दिया था। सूखने के बाद इसको क्या करना है आपको, बस मतलब मिक्सर आप, आप, अपना जो नॉर्मल मिक्सर का जार होता है उसमें ये सारी मतलब जो भी आपने सुखाई है, सूखने के बाद ये बहुत थोड़ा हो जाता है और पाउडर तो और भी थोड़ी बनती है इसकी, लेकिन वही है एक चम्मच भी इनफ है एक फेस पैक के लिए, तो बना सकते हैं हम इसे। मिक्सर के जार में हमें इसे ट्रांसफ़र करना है, थोड़े थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी लेनी है। क्या है आ, मिक्सर ज़्यादा गर्म हो जाता है, उस पर लोड आता है शायद, पता नहीं, आ, इस वजह से वो गर्म हो रहा था बहुत ज़्यादा, तो थोड़ी सी पाउडर भी दरदरी बनी थी, लेकिन फिर मैंने सोचा ठीक है कोई नहीं, स्क्रबिंग भी हो जाएँगी फेस की बीटरूट वाली और फेस पैक भी बन जाएगा। अगर फेस पैक बनाना है तो मैं इसे थोड़ी देर ज़्यादा भिगो के रखूँगी ताकि ये अच्छे से काम करे। तो यहाँ पे पाउडर देखो आप कितनी अच्छे से बन रही है बिल्कुल। तो मैंने इसे दो तीन बार मिक्सर में जार में डाल के इसको अच्छे से घुमा के थोड़ी ज़्यादा देर आपको घुमाना है ताकि क्या है उसका जो पाउडर फॉर्म है वो अच्छे से बने। तो ये देखो ये इतना अच्छा लग रहा था ना मुझे बनाते टाइम ही कि लाइक मैं अभी यूज़ कर लो इसका, कोई नहीं नेक्स्ट टाइम वीडियो बनाएंगे तब यूज़ कर लेंगे। That's it. I hope कि ये आ, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर भी करना। Thank you for watching this one. I will see you in my next one. Bye bye.